Hello friends, Divine Lights Association team के logical reasoning सेगमेंट में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस सेगमेंट में हम आज आपके लिए लेकर आए हैं सीक्वेंशियल puzzle का टॉपिक, जिससे कि आप बहुत ज़्यादा घबराते हैं, लेकिन यकीन मानिए कि टॉपिक तो यही रहने वाला है, चेंज नहीं होगा। ठीक है, दवा कड़वी होती है, लेकिन उसको खाने से जिस तरह से बीमारी सही हो जाती है, उस तरीके से ये जो रीजनिंग का जो puzzle है वो सवाल मुश्किल तो होता है, लेकिन उसको अगर आप कर लेते हैं हल तो यकीनन आप एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर कर लेंगे, वो भी जो कॉम्पिटिटिव exams होते हैं उनमें। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है study the information and answer the given questions. ठीक, तो अब यहाँ पे बोल रहा है कि eight employee A B C D E F G and H will have to take the leave in the months of January, March, July and November, but not necessarily in the same order. ठीक है, तो ये बोल रहा है कि आठ लोग हैं A B C D F G H, वो लोग अलग-अलग महीने में छुट्टी लेने वाले हैं। ठीक है, जनवरी, मार्च, नवंबर और जुलाई। In each month they all will take a leave on either eighth और nineteenth of the given month. ठीक है, देखो या तो कोई आठ को छुट्टी लेगा किसी भी महीने के आठ तारीख को या उन्नीस तारीख को। ठीक, not more than two employees will take a leave on the same month. देखो, दो एम्प्लॉयज से ज्यादा लोग एक ही महीने में छुट्टी नहीं ले सकते। ठीक, तो चलिए अब ये तो puzzle की इंफॉर्मेशन पूरी हो गई। अब हम कंडीशंस पे चलते हैं। देखिए, कंडीशन पहली है only one employee will take a leave on each day. ठीक, एक ही एम्प्लॉय एक दिन में छुट्टी ले सकता है, ये इंफॉर्मेशन थी। कंडीशन पहली है only one person will take a leave before G. ये लिखा हुआ है कि जी के पहले सिर्फ एक व्यक्ति ने छुट्टी ली है, तो यानी कि जी जो है उसने ली होगी छुट्टी उन्नीस जनवरी यानी नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी को। ठीक, तभी तो एक ही आदमी है जो इसके पहले छुट्टी लिया है, और जो इसके पहले लिया है वो आठ जनवरी को ही तो लेगा, है ना।
Now more than three persons will take a leave between G and A. देखो जी और ए के बीच में तीन से ज्यादा लोगों ने छुट्टी ली है, ठीक है, तीन से ज्यादा लोगों ने छुट्टी ली है। या तो आप लोग कंसिडर कर लेते हैं चार को, अमूमन ऐसा होता है, लेकिन एक ट्रिक और लगाइए दोस्तों कि ऑड नंबर का ऑड नंबर से, ठीक है, ऑड टू ऑड जो फ्रेंडशिप है उसको यहाँ पे लीजिए, ठीक। जैसे तीन से ज्यादा बोला गया है ना, तो इसका मतलब ये समझ लीजिए कि मान लो पाँच लोगों ने छुट्टी ली है, ठीक है। अब जी और ए के बीच में अगर पाँच लोगों ने छुट्टी ली है तो जी ने नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी को छुट्टी ली मान लो, ठीक। अब ए कब लेगा ये हमें निकालना है, तो नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी के बाद तो सीधे आया एट मार्च और नाइनटीन्थ मार्च, फिर एट जुलाई, ठीक। अब ये हुआ तीन लोगों का हो गया नाइनटीन जुलाई ऑफ एंड एट ऑफ नवंबर, ये आया पाँच लोगों का। इसका मतलब जो ए है उसने कब छुट्टी ली, नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर को, ठीक। तो यानी कि जी का निकल गया नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी, ठीक, और ए का निकल गया नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर। जो फर्स्ट एंड लास्ट जो आंकड़ा था वो निकल गया हम लोगों का, ठीक है। Next, only one person will take a leave between A and H. देखो एक ही पर्सन है जो ए और एच के बीच में छुट्टी लेता है, ठीक। अब ए छुट्टी कब लिया ये हमें जानना है, ठीक। ए और एच के बीच में कोई एक है जो छुट्टी लेता है। अब हमें ये देखना है कि ए तो नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर को मान लो छुट्टी ले रहा है, ठीक, और एच कब छुट्टी लेगा, एट्थ ऑफ नवंबर को छोड़ दो तो नाइनटीन्थ ऑफ जुलाई को एच छुट्टी लेगा, ठीक। तो ये आंकड़ा निकल गया आपका, जी का नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी, ए का नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर और एच का नाइनटीन्थ ऑफ जुलाई, ठीक है। अब मार्च का देखते हैं कौन आता है। नेक्स्ट है two persons will take a leave between F and C. देखो दो लोग हैं जो एफ और सी के बीच में लीव लेते हैं, ठीक। अब हम पहले लास्ट टू फर्स्ट जा रहे थे, अब हम फर्स्ट टू लास्ट भी चल सकते हैं। मान लो कि एक बार को हम ये सोचें कि एफ जो है पहले छुट्टी लिया है एट्थ ऑफ जनवरी को, ठीक है, तो सी कब छुट्टी लेगा, मान लो ये देखना है। तो एफ और सी के बीच में दो लोगों ने छुट्टी ली है, तो एक तो जी हो गया और एक कोई और हो गया, यानी जो सी है उसने कब छुट्टी ली है? नाइनटीन्थ ऑफ मार्च। ठीक, तो इस तरह से जितने नाइनटीन्थ वाले लोग हैं सबका हमने आंकड़ा निकाल लिया है। ठीक है, जो एट्थ वाला है वो सिर्फ आपका एफ, वो है, एफ है। ठीक है, तो आप देखिए नाइनटीन जनवरी हो गया जी, नाइनटीन्थ ऑफ मार्च हो गया आपका सी, नाइनटीन्थ जुलाई हो गया एच और नाइनटीन्थ नवंबर हो गया आपका ए। ठीक, next, two person will take a leave between H and B. देखो एच और बी के बीच में दो लोगों ने छुट्टी ली है, तो एच यानी नाइनटीन जुलाई, तो यानी बी जो है वो आठ मार्च को लेगा छुट्टी। ठीक है, तो देखो एट में दूसरा निकल आया। हम्म, पहले निकला क्या? एट ऑफ जनवरी किसका? एफ का, और एक और अभी निकल गया बी का। ठीक, eight of March. Next, only one person will take a leave between B and F. B और एफ के बीच में एक पर्सन है जो छुट्टी लेता है। भाई देखो बी ले रहा है आठ मार्च को, एफ ले रहा है आठ जनवरी को, तो उनके बीच में तो जी ही हुआ। ठीक, अब देखो नेक्स्ट है puzzle. Two persons will take a leave between F and C. जो एफ है और सी, इनके बीच में दो लोग छुट्टी लेते हैं, तो एफ यानी हो गया आपका आठ जनवरी को, सी हो गया आपका नाइनटीन्थ मार्च को, उसके बीच में कौन हो गया? जी और बी। ठीक, next, D will take a leave one of the day after E. ठीक है, जो डी है ना वो छुट्टी कब लेता है? ई के एक दिन बाद। ठीक, neither D nor E will take a leave on 19 of the any given month. मतलब कि ना ही डी और ना ही ई किसी महीने की 19 तारीख को छुट्टी लेते हैं। तो ये तो क्लियर हो गया कि जो डी है वो 8 नवंबर को छुट्टी लेगा और जो आपका, अ, बाकी बचा है ई वो 8 जुलाई को छुट्टी लेगा। तो यानी पूरा 8 का भी आंकड़ा निकल गया हमारा। देखो 8 मार्च को, ए, 8 जनवरी को ले रहा है एफ, ठीक है, 8 मार्च को आपका ले रहा है बी, राइट। आठ जुलाई को आपका लिया ई ने छुट्टी और आठ नवंबर को आपका डी ने छुट्टी लिया, ठीक। अब चलिए आठ और उन्नीस का जो आंकड़ा है वो तो हमने अलग-अलग निकाल करके आपको बता दिया, लेकिन आप अपनी शीट देखिए। अब हम सॉल्यूशंस का मिलान पहले कर लेते हैं, उसके बाद हम क्वेश्चंस पे चलते हैं, ठीक है। अब देखो सॉल्यूशन में क्या है, एफ ने छुट्टी ली है आठ जनवरी को, ये सही है आपका, ओके। जी ने छुट्टी ली उन्नीस जनवरी को, ये ठीक, ओके। बी ने छुट्टी ली आठ मार्च को, राइट। सी ने उन्नीस मार्च, नाइनटीन्थ मार्च। ई ने ली है एथ जुलाई, एच ने ली है नाइनटीन जुलाई को, डी ने लिया है एथ नवंबर और ए ने लिया है नाइनटीन नवंबर को, ठीक। चलिए अब क्वेश्चंस करते हैं यहाँ पे। पहला क्वेश्चन है who will take a leave on eight January, तो बिल्कुल सही बात है, एफ ने लिया है और आंसर आपका बिल्कुल सही निकल गया। Next question, who will take a leave on eighth November, आठ नवंबर को किसने छुट्टी ली है? तो आंसर आपका निकल गया बिल्कुल सही, डी ने छुट्टी ली है आठ तारीख को, आठ नवंबर को डी ने छुट्टी ली है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है H will take a leave on which date and month, मतलब एच जो है वो उसने किस डेट को छुट्टी ली है और किस महीने को छुट्टी ली है, दोनों को एक साथ आपको बताना है। तो आंसर क्या हो जाएगा? Very good, nineteenth of July. अब अगला क्वेश्चन देखिए, सुनिएगा ध्यान से। अगला क्वेश्चन है who will take a leave on March month, March month में किसने किसने लीव ली है? तो आपका आंसर हो जाएगा बी एंड सी, ठीक। अब हम चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पे। हमारा लास्ट क्वेश्चन है how many persons will take a leave between F and E, F और ई के बीच में कितने लोगों ने छुट्टी ली है? आंसर है तीन लोगों ने, ठीक, थ्री पीपल। तो इसी सवाल और इसी जवाब के साथ हमारा ये सेगमेंट यहीं पर होता है समाप्त। लेकिन फ्रेंड्स, हम आपसे एक रिक्वेस्ट जरूर करेंगे, वो ये कि आप सभी लोग इस सेगमेंट को दिल खोल करके एंजॉय कीजिए और साथ ही इसे उन लोगों तक जरूर से जरूर पहुंचाने की पूरी कोशिश कीजिएगा। My most dearest of the dearest friends, जो लोग इंटरनेट फैसिलिटी का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं। तो इसी बात के साथ और इसी गर्व की भावना को अपने मन में संजोए हुए कि आप लोग इतनी मेहनत करके यहाँ तक पहुँचते हैं, हम पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से एक बार फिर आप सभी को कहना चाहेंगे दिल से प्यार भरा नमस्कार।